हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। जब रोटी सब्जी ना बनाने का और ना खाने का मन हो तो बनाइए आसान सी और स्वादिष्ट सी रेसिपी। एक बार बना लिया तो सभी तारीफ़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हमने यहाँ पे gajar ली है, इसे हमने अच्छे से धो के छील लिया था। इस तरह से बारीक बारीक काट लेंगे। आप चाहे तो मेरी तरह से चॉपर में भी कर सकते हो। इससे होगा क्या, एक तो जल्दी हो जाएगा और ये बारीक भी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमने कर लिया है, gajar हमारी हो गई है। यहाँ पे हमने आधा लीटर ये दही लिया था, इसको हमने पानी डालकर मथ लिया है। आप इसकी जगह मट्ठा भी ले सकते हो। एक चौथाई कप हमने यहाँ पे बेसन लिया और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया, ऑयल गर्म हो गया। एक टीस्पून हमने हींग डाली है और एक चौथाई टीस्पून हमने जीरा डाला है और एक चौथाई टीस्पून हमने हल्दी डाली है। और जो gajar को हमने काटा था ना, उसको भी डाल दिया। एक मिनट हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी धनिया डाल देंगे। इसमें मसाले बहुत कम जाते हैं लेकिन बनती बहुत लाजवाब है। तो इस तरह से हमने एक मिनट इसको कर लिया है। अब यहाँ पे हम पानी डालकर इसे अच्छे से हम पका लेंगे ढककर। तो चेक कर लेते हैं, gajar हमारी देखिए हो गई है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब इसमें हम जो हमने ये दही तैयार किया था मट्ठा, उसको डाल देंगे और एक हाथ से हम चलाते जाएंगे। इसको छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू चलाना है जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। भगोने में थोड़ा सा हमने पानी डालकर इसमें डाल दिया है और देखिए एक उबाल आ गया है। इस तरह से थोड़ा सा खोलकर ही हमें इसे पकाना है। पंद्रह से बीस मिनट इसे हम पकाएंगे। gajar का हलवा, gajar की बर्फी, ये सब तो आपने बहुत खाई होगी और बोर भी हो गए होंगे। तो एक मज़ेदार सी रेसिपी बनाना तो बनता है। तो ये kadhi chawal के साथ आप खाएं, रोटी के साथ खाएं। तो देखिए यहाँ पे हमारी कढ़ी बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें हम धनिया डाल देंगे। हमने इसे पंद्रह से बीस मिनट पकाया है। यहाँ पे हमने एक पैन लिया, उसमें एक चम्मच ऑयल डाला है। तो अब तड़का तैयार कर लेते हैं। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें हमने दो लाल मिर्च डाल दी है और एक प्याज को हमने बारीक चॉप करके इस तरह से डाल दिया है। इसे भी हम गुलाबी होने तक भूनेंगे और इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे एक टीस्पून और एक टीस्पून हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। तो देखिए शानदार तड़का हमारा तैयार हो गया है और कढ़ी भी बनके तैयार हो गई है। कढ़ी में नमक लास्ट में ही पड़ता है तो नमक हमने डाल दिया है। अपने पालक की कढ़ी, बेसन की कढ़ी, कई तरह की कढ़ी खाई होगी, लेकिन इसका ये स्वाद बहुत ही अलग है। एक बार बनाना तो बनता है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.